Hello everyone friends, welcome back to magical hand. कैसे हो आप सब? होप करती हूँ आप सब ठीक होंगे। आज मैं फिर से आपके लिए लेके आई हूँ ब्लाउज पीस का रीयूज़, और आज हम ऐसे न्यू यूनिक आइडिया बनाने वाले हैं जो सारे छोटे-छोटे हैं लेकिन सब काम के हैं। तो चलिए देरी ना करते हुए इस ब्लाउज पीस का नहीं ब्लाउज का हम रीयूज़ करेंगे। जो ओल्ड होते हैं बिल्कुल हम यूज़ नहीं कर सकते ऐसे। तो देखिए यहाँ पे हमने ये दो ब्लाउज ले लिए हैं जिसकी सबसे पहले स्लीव्स कट करेंगे। देखिए छोटे-छोटे जो टुकड़े कतरन है या फिर ऐसे छोटे-छोटे ब्लाउज में से हम कैसे खुद के यूज़ के लिए बना सकते हैं वही मैं समझा रही हूँ। दो स्लीव्स को हम ऐसे जोड़ लेंगे स्टिच करके, और जो स्लीव्स की साइज़ है उस हिसाब से ही हम इस डी आई वाई को बनाएंगे। बड़ी है तो ये डी आई वाई हमारा बड़ा बनेगा, छोटी है तो छोटा बनेगा। अब दोनों स्लीव्स को हमने जोड़ लिया। यहाँ पे हम ऊपर से ऐसे जो एक्स्ट्रा था वो कट कर लिया। इसे हम ऐसे फोल्ड करेंगे और अच्छे से ऐसा शेप दे देंगे। देखिए कुछ ऐसा इसका शेप आ जाएगा। अब हम इसे फोर फोल्ड करके, अगर आपके पास पिन है तो पिन लगा सकते हैं, मैंने यहाँ पे सुई लगाई है। इसे फोर फोल्ड करने के बाद साइड से हम वन इंचेस मार्किंग करेंगे और ऊपर की ओर भी वन इंचेस पे मार्किंग करके एक बॉक्स बना लेंगे। अब हम ये जो बॉक्स है उसे कट कर लेंगे, फिर हम इसे खोल देंगे। अब देखिए ये जो ऊपर का राउंड है उसी के नाप से हमें जिप कट करनी है। जिप को रखें ऐसे उल्टा, यहाँ से स्टिच करना स्टार्ट करें धीरे धीरे से और फिर आप यहाँ टॉप स्टिच करें। फ्रेंड्स होप करती हूँ आपको ये सारे डी आई वाई यूज़फुल लगेंगे। अगर आपको अच्छे लगें तो प्लीज़ फ्रेंड्स वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना और कमेंट में रेड हार्ट ज़रूर से दे देना ताकि मैं ऐसे नए आइडिया के लिए मोटिवेट हो सकूँ। अब हमने जिप को खोल दिया, दूसरी साइड की ओर हमने लगा दिया। उसी तरीके से आपको टॉप स्टिच कर लेनी है। अब देखिए इसी मेथड में एक ब्यूटीफुल सी हैंड बैग भी हम बना सकते हैं बड़ी साइज़ की। अगर आपको वो बैग सीखनी है तो मुझे ज़रूर से कमेंट करके बताना, तो मैं आपको वो सुंदर सी बैग भी सिखाऊंगी। अब हम जिप के अंदर रनर डाल देंगे, इसे करेंगे उल्टा और यहाँ स्टिच करेंगे। इसे फ्लैट करके हमें कॉर्नर पे स्टिच करना है, कुछ इसी तरीके से यहाँ पे स्टिच करेंगे।
और हाँ, आप कहाँ कहाँ से हैं वो भी मुझे कमेंट करके बताना, और कहाँ कहाँ से वीडियो देखते हैं ज़रूर से कमेंट करके बताना। चलिए यहाँ पे हमारा ऑर्गेनाइज़र रेडी है। बताती हूँ क्या क्या यूज़ कर सकते हैं, कहाँ कहाँ। तो देखिए ऐसे हमारे जो थोड़े बहुत मेकअप का सामान है उसे आप इस तरीके से ये मल्टीपर्पज़ ऑर्गेनाइज़र में रख सकती हैं और आप बड़ी बैग में रख सकती हैं। छोटा सा है लेकिन देखिए कितना यूज़फुल है। होप करती हूँ आपको आइडिया पसंद आया होगा। चलिए हम बढ़ते हैं नेक्स्ट आइडिया की ओर। और यहाँ देखिए ये जो ब्लाउज का बैक का पार्ट था उसमें से मैंने स्ट्रिप निकाली है। ऐसे मैंने दो ब्लाउज यूज़ करने के लिए लिए थे तो उसमें से टोटल फोर स्ट्रिप निकाल ली है। सारे का नाप मैं बता दूँ तो एट बाई थ्री इंच इसके पार्ट है और इसे हम स्टिच करके जोड़ लेंगे। आप देखिए इस यहाँ पे इसे सारी स्ट्रिप को जोड़ने के बाद एक बार आप नाप ले सकते हैं कितना है, जो भी आ रहा है उस हिसाब से आप बना सकती हैं, छोटा बड़ा अपने हिसाब से इसे बना सकती हैं। अब देखिए सारी स्ट्रिप जोड़ने के बाद इसी के नाप से हमने एक नॉन वन लिया है। अब नॉन वन नहीं है तो शॉपिंग बैग यूज़ कर सकती हैं, कपड़ा यूज़ कर सकती हैं। अब देखिए इसी के नाप से लिया था, यहाँ हम 1.5 इंचज़ पे मार्किंग करेंगे। इसे फोल्ड किया, अब एक सीधी सी लाइन कर लें। अब ये जो लाइन है उसे कट कर लें। अब इसे जब आप कट करेंगे तो, तो छोटी दो स्ट्रिप साइड में रहेंगी और एक पार्ट हमारा रहेगा। उसके साथ हम दो जिप अटैच करेंगे, एक नीचे की ओर और ऊपर की ओर। उसे जोड़ने के बाद टॉप स्टिच करना है। यहाँ पे एक जिप हमने अटैच की, अब दूसरी दूसरी साइड अटैच करेंगे और ये जो हमने कट की है वो यहाँ पे अटैच करेंगे। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं मैंने भले ही नॉन वन यूज़ किया है लेकिन आप यहाँ पे कपड़ा भी यूज़ कर सकती हैं। तो ज़ीरो कॉस्ट में हम एक यूनिक सुंदर डिज़ाइन की क्लच बैग बनाएंगे। अब यहाँ वेलक्रो लगाएंगे तो कॉर्नर पे लगाना है, साइड से आपको मार्जिन की जगह छोड़नी है। यहाँ पे ऐसे स्टिच करके जोड़ने के बाद ये जो पार्ट है उसे आपको इस तरीके से जो मेन पार्ट है उसके ऊपर रखना है। फिर यहाँ से स्टार्ट करना है, पूरे रेक्टेंगल में आपको स्टिच करके जोड़ना है। अब आप इसे फोल्ड करें। देखिए सेंटर में हम ऐसे एक स्टिच कर लेंगे। यहाँ सेंटर में स्टिच करने के बाद आप क्रॉस में कट की हुई पाइपिंग लीजिए कुछ ऐसी, और इसे आपको यहाँ से कहीं से भी आप स्टार्ट करें, ऐसा नहीं है, नीचे की साइड से आप स्टार्ट करें और ये पूरा रेक्टेंगल है उसमें अटैच करते जाएं।
देखिए इसमें ना आप कहीं पे फोल्ड नहीं करने की ज़रूरत पड़ेगी। यहाँ से आप बाहर निकले, दोनों स्ट्रिप को ऐसे लीजिए और थोड़ा सा एक्स्ट्रा जोड़ने का रखें और एक्स्ट्रा जो भी है वो कट कर लें। अब हम इस दोनों स्ट्रिप को जोड़ लेंगे, फिर थोड़ा सा जो खुला था उसे पैक करेंगे। अब पाइपिंग को ऊपर की ओर लेकर फोल्ड करेंगे, जिससे हमारी एक अच्छी सी अंडरलाइन बनकर रेडी हो जाएगी। कलर कॉम्बिनेशन आप अपने हिसाब से ले सकती हैं, आपको जो सुंदर लगता है वो ले सकती हैं। तो ऐसे हम फोल्ड करते जाएंगे और टॉप स्टिच करते जाएंगे। जब तक ये पाइपिंग फोल्ड हो रही है तब तक जल्दी से आप वीडियो को लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें ताकि हमें बहुत सारे लाइक मिले, हमारी फैमिली आगे बढ़े। देखिए यहाँ पे हमने ये क्लच बैग कितनी फटाफट से बना दी। तो जो सारे डीआईवाई है ना फ्रेंड्स, वो बिल्कुल पाँच दस मिनट में बनने वाले डीआईवाई ही मैंने बताए हैं ताकि आप इजीली ज़ीरो कॉस्ट में घर पे बना सको। अब यहाँ पे ये मैंने ब्लाउज में से बैक साइड के दो पार्ट कट किए, उसे जोड़ लिया। नाप मैं बता दूँ सेवन बाय एट इंचज़। अब देखिए ये यहाँ पे एक जिप अटैच करें तो ये जो ऑर्गेनाइज़र है ना वो आपको एकदम से काम आने वाला है, क्योंकि इसमें आप बहुत सारी चीज़ें रख सकती हैं। देखिए जिप को जोड़ा, स्टिच किया, टॉप स्टिच किया, उसे खोल के दूसरी साइड लगाना है। फिर से आपको यहाँ टॉप स्टिच करना है। रनर डाल दीजिए। रनर डालने के बाद इसे उल्टा करें, साइड से आपको करना है। यहाँ पे हाफ इंचेस पे ही आपको नीचे की ओर मार्किंग करनी है। उसके बाद आप साइड से स्टिच करेंगे, लेकिन जो हमने हाफ इंचेस पे मार्किंग की है उसका क्या करना है, तो दोनों मार्किंग ऊपर हमने और बैक साइड में किया था उसे मिलाना है। फ्रंट और बैक में मार्किंग की थी और कुछ इस तरीके से आपको साइड से स्टिच कर लेना, उसी तरीके से दूसरी साइड करना है। तो यहाँ पे जैसे हमने वन बाय वन इंचेस का बॉक्स बनाते हैं, कटिंग करते हैं, तो वो जो कटिंग करने की ज़रूरत ही हमें नहीं पड़ती, जस्ट रेक्टेंगल पीस से ही हमारा रेडी हो जाता है ये ऑर्गेनाइज़र। अब देखिए जब भी हम बाहर जाते हैं तो पीरियड्स की डेट होती है अगर, तो आप इसके अंदर पैड रख सकते हैं या फिर चार्जर, डेटा केबल, ईयरफोन ऐसी चीज़ें रख सकती हैं। मेकअप का जो सामान है वो भी रख सकती हैं। तो होप करती हूँ ये आइडिया भी आपको पसंद आया होगा।
अब जो ब्लाउज़ का नीचे का जोक का पार्ट आता है उसे हम कट करेंगे। तो ये हमने कट किया और इसका नाप है seven point five by four inches. अब मैंने ये ट्रांसपेरेंट सीट ली थी थ्री इंचेस की, उसके साथ हमने जिप जोड़ ली है। मैंने जिप लगाना आपको सिखा दिया था इसलिए इसमें लगा दिया। अब इसे ऐसे हम स्टिच करके पूरे में जोड़ देंगे कुछ इस तरीके से। तो ये जो है पाउच, आप ये जितने भी अगर आपके पास वेस्ट कपड़े हैं उसमें से बहुत सारे बना सकते हैं। तो आपकी बहुत सारी ज्वेलरी है, मेकअप का सामान है या फिर आपके बच्चों के कलर्स वगैरह हैं वो अच्छे से सेट कर सकते हैं। देखिए पूरे राउंड में हमने स्टिच किया, यहाँ पे मैंने ऐसे थ्रेड्स रख दिए तो मेरे पास बहुत सारे रील होती हैं तो अलग-अलग कलर की मैं इस तरीके से रख देती हूँ। अब six point five by six inches का है ये पार्ट, इसे हम जिप के साथ जोड़ेंगे और फिर टॉप स्टिच कर लेंगे। तो ये क्यूट सा डीआईवाई भी बहुत यूज़फुल है। इसे फोल्ड करके साइड से स्टिच करके टॉप स्टिच कर लीजिए, रनर डाल दीजिएगा और फिर इसे उल्टा कीजिए। अब ना जिप को आपको रखना है कुछ इस तरीके से सेंटर में, फिर दोनों साइड में स्टिच कर लें। तो कभी ये ऑर्गेनाइज़र है ना छोटी छोटी चीज़ों के लिए यूज़फुल है। जैसे आप स्टिच नहीं करते लेकिन आप थ्रेड्स नीडल वगैरह रखती हैं तो उसे इस ऑर्गेनाइज़र में रख सकती हैं, या फिर बॉबिन है वो रख सकती हैं। कॉर्नर पे हमने वन फिंगर जितनी जगह छोड़ते हुए स्टिच करना है, उसे फ्लैट करते हुए सारे कॉर्नर को हमने स्टिच किया और ये क्यूट सा ऑर्गेनाइज़र रेडी है। बच्चों की जो इरेज़र होती है वो भी इसके अंदर शार्पनर वगैरह, ऐसे चौक है बच्चों के, वो सब आप रख सकती हैं। तो होप करती हूँ कि ये आइडिया भी आपको पसंद आया होगा, यूज़फुल लगा होगा। देखिए मैं यहाँ पे बॉबिन रख रही हूँ, लेकिन आप आपके पास आपके अनुसार आप चीज़ें अपने अनुसार रख सकती हैं। तो ये थे मेरे फाइव आइडिया। चलिए फ्रेंड्स, ऐसे ही आइडिया के साथ हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, जय भारत।